नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज हम बनाएंगे कॉर्नफ्लेक्स के crispy fingers. तो चलिए शुरू करते हैं कॉर्नफ्लेक्स के crispy fingers बनाना। इसको आप evening tea के साथ बना सकते हैं, शाम की चाय के साथ बहुत ही अच्छे लगेंगे। जब भी कोई गेस्ट आए तो बहुत ही फटाफट बन जाएंगे और ज़्यादा मसाला वगैरह भी नहीं है, ज़्यादा कोई झंझट भी नहीं है, बहुत ही आसानी से बनते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी आप देख सक दे सकते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन के बटन को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ये मैंने कॉर्नफ्लेक्स लिए हैं सौ ग्राम, जो प्लेन सादा कॉर्नफ्लेक्स होते हैं वो वाले लिए हैं। ये एक हरी मिर्ची को मैंने वॉश करके बारीक काट लिया, अदरक को वॉश करके बारीक काट लिया, बिल्कुल हरे धनिया को वॉश करके बारीक काट लिया और ये दो उबले हुए आलू है जिसको मैंने छील लिया है, करीब डेढ़ सौ ग्राम आलू है ये। अब मैंने मिक्सी ली है, मिक्सी के अंदर जो हमारे पास सौ ग्राम कॉर्नफ्लेक्स थे वो मैंने डाल दिया है। इसका एक बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेना है। चलिए मैंने मिक्सी में पीस लिया है, इसको पाउडर बना लिया है बिल्कुल बारीक। आप अगर कॉर्नफ्लेक्स पसंद नहीं करते तो इसकी जगह पोहे भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप, बहुत ही टेस्टी और crispy बनते हैं। स्टील का एक बोल लिया, उसके अंदर दो जो हमारे पास उबले हुए आलू थे वो मैंने डाल दिए हैं। इसको पटेटो मैशर से अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। इसे इस तरीके से देखिए एकदम अच्छे से मैश कर लेना, बिल्कुल भी बड़ा आलू का टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। तो आलू को मैश कर लिया, उसके अंदर हम हमारे पास जो सौ ग्राम कॉर्नफ्लेक्स का जो पाउडर था वो मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसके अंदर हरा धनिया बारीक कटा हुआ था, दो बड़े चम्मच करीब, वो मैंने डाल दिया है। एक छोटी चम्मच करीब अदरक बारीक कटी हुई थी वो डाल दी है और एक बड़ी चम्मच हरी मिर्ची हमारे पास जो बारीक कटी हुई थी वो डाल दी है। नमक डाल रहा हूँ मैं आधा छोटी चम्मच, आप स्वाद अनुसार लीजिए। उसके बाद में एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने चाट मसाला पाउडर डाला है। उसके बाद एक छोटी चम्मच Chilli flakes डाल रहा हूँ। आप साबुत लाल मिर्ची को भी कूट कर, सूखी वाली जो साबुत लाल मिर्ची होती है Chilli flakes है, उसको भी आप कूट कर डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिला लेना है और हाथ से इसको बिल्कुल अच्छे से एक आटे की डो की तरह तैयार कर लेना है। अच्छी तरीके से हाथ की मदद से इसे इस तरीके से मिला के रख लेना है। देखिए इस तरीके से आटे की डो की तरह तैयार हो गए। इसे रख देते हैं पाँच मिनट के लिए और अब हम तेल चढ़ा देते हैं इसे फ्राई करने के लिए। मीडियम आंच पे गैस को ऑन किया है मैंने और 200 ग्राम करीब एक कढ़ाई के अंदर मैंने तेल चढ़ाया है। अब हम थोड़ा सा हाथ में तेल लगा लिए हैं और अब फिंगर्स बना लेते हैं। पहले सारे फिंगर्स बना के रख लेते हैं, फिर जैसे जैसे हमें ज़रूरत होगी वैसे वैसे हम बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा इसका पेस्ट लिया मैंने और इसको इस तरीके से हाथ की मदद से आपको थोड़ा लंबा दबाते हुए अच्छे से दबाना है। पहले अच्छे से इसको हाथ की मदद से दबाते हुए देखिए इस तरीके से, और फिर इसको नीचे चॉपिंग बोर्ड पे या किसी थाली पे आप इस तरीके से थोड़ी लंबी शेप देनी है इसे।
इस तरीके से आपको इस को बेल के थोड़ा थाली हो या चॉपिंग बोर्ड हो, उस पर इस तरीके से थोड़ी लंबी शेप में आपको बेलना है और इसी तरीके से आपको सारे बेल कर तैयार कर लेने हैं। एक और बता देता हूँ मैं आपको, इस तरीके से मैंने जैसे थोड़ा सा डोलिया हाथ के अंदर, आप छोटा बड़ा आप साइज़ अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये देखिए, और फिर इसको अच्छे से हाथ की मतलब उंगलियों के बीच में दबाना है और फिर इसको दोनों हाथों से इस तरीके से थोड़ी लंबी शेप देनी है और फिर इसको चॉपिंग बोर्ड पे इस तरीके से आपको बेल लेना है। ज़्यादा कोई झंझटबाजी नहीं है, आप ऐसे बना के रख लीजिए और जैसे जैसे खाए वैसे वैसे फ्राई करके दे सकते हैं। सारे बना कर रख लिए हैं मैंने, तो अब हम फ्राई कर लेते हैं। तेल अच्छा गर्म है, ओवर गर्म तेल नहीं होना चाहिए ताकि पड़ते ही काला हो जाए। गैस तेज़ आंच पे रखना है पहले। दो निकाल कर देख लेते हैं हम। इस तरीके से जो दो मैंने डाल दिए हैं, जैसे थोड़े से ब्राउन हो जाए तो आपको झारे की मदद से इसे टर्न करना है थोड़ा सा और फिर इसको हल्का ब्राउन होने देना है इसके तेल के अंदर इस तरीके से। जैसे ये हल्का ब्राउन हो जाए तेल के अंदर तो आपको गैस को कर देना है मीडियम आंच पे और इसे अच्छी तरीके से crispy होने तक टर्न करते हुए पकाना है। इस तरीके से आपको जर की मदद से चलाते हुए आपको इसे crispy कर लेना है। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, एकदम crispy बनते हैं और चाय के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। देखिए बिल्कुल रेडी है। तो एक प्लेट के ऊपर टिश्यू पेपर लगा लिया है मैंने, उस पर हम इसे निकाल देते हैं और फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ पाँच छः डाल के। और इस तरीके से आप बना के रख लीजिए। आप आधे घंटे में, घंटे में बाद भी अगर बनाना चाहे तो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैंने चार पांच डाले हैं और फिर जिस जब तक हल्का ब्राउन नहीं हो जाए तब तक आपको झारा नहीं लगाना है इस पर। और इसी तरीके से आपको गैस को धीमी मीडियम आंच पे करते हुए इसे crispy कर लेना है। मतलब पहले फुल आंच पे गैस रखनी है आपको, फिर मीडियम आंच कर देनी है। देखिए कितना अच्छा बना है, इसको तोड़ के दिखाता हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आप बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि आपके और भी भाई रिश्तेदार बना सके। मेहमानों के सामने चाय के साथ जब ले जाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। इसको आप हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, सॉस के साथ भी खा सकते हैं। इस तरीके से डेकोरेट कर देते हैं थोड़ा सा और परोसते हैं चाय के साथ। तो देखिए इस तरीके से आप इसे डेकोरेट कर लीजिए और चाय के साथ परोसिए, आपके मेहमानों को बहुत पसंद आएगा और ये बहुत अच्छे भी लगते हैं। जब टेबल पे आप ले जाओगे तो पूछेंगे कैसे बनाए। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए मेरी तरफ से आप सभी को।